Hello everyone, I welcome you all to Studyniti and this is Success Series by me Smriti, जिसमें हम लोग कंप्लीट फ्री कोर्स कर रहे हैं 60 डेज का ऑफ रीजनिंग एंड क्वांट्स, दोनों एग्जामिनेशंस के लिए prelims as well as mains. Sessions के स्केड्यूल के अकॉर्डिंग आज हमारा सेशन होने वाला है एस आई सी आई की डेटा इंटरप्रिटेशन Mains level का। Prelims level हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो आज के सेशन में हम लोग S I C I D I करने वाले हैं। यहाँ पे आपकी दो क्लासेस रहती हैं, 11 AM and 9 PM इसी चैनल पे, तो दोनों ही क्लासेस मत मिस कीजिए। This is Studyniti banking PDF course, जहाँ से आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। डेली के आपको टारगेट्स मिलते हैं एंड टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस, अ, हम लोग देते हैं of prelims as well as mains examination. तो दो महीने के अंदर आपका सारा का सारा सिलेबस भी कवर हो रहा है और एकदम बेस भी स्ट्रॉन्ग हो रहा है। इसके बारे में मैं आपको लास्ट में बता दूंगी। सो, जैसे कि हमने बात करी, आज हमारा simple interest and compound interest के डेटा इंटरप्रिटेशन का Mains level होने वाला है। Prelims level हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं पिछले सेशन में। अब Mains level देखेंगे। बेस हमारा वही रहेगा जो पहले था, बस इसमें थोड़ा सा हाई हो जाएगा लेवल, है ना। बेस तो वही रहता है ना, लैंग्वेज मोल्ड हो जाती है। तो देखो पहला क्वेश्चन देखते हैं। This is the first question in front of you. क्या बोल रहा है कि पाई चार्ट है वो रिप्रेजेंट करता है परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि पांच पर्सन ने इन्वेस्ट करी है सिंपल इंटरेस्ट में, और total amount invested by five person on S I कितनी है हमारे पास, चार लाख। मतलब ये पाई चार्ट की वैल्यू कितनी है, चार लाख है। तो अगर अमर का बीस परसेंट है तो चार लाख का बीस परसेंट कितना होता है, अस्सी हजार। तो अस्सी हजार अमर ने इन्वेस्ट किए। पच्चीस परसेंट कितना होता है, एक लाख। एक लाख अनिल ने, अनिल ने इन्वेस्ट किए। इस तरीके से इन्होंने सिंपल इंटरेस्ट में इतनी इतनी अमाउंट इन्वेस्ट करी। मतलब यहां से हमारा क्या निकलने वाला है, प्रिंसिपल निकलने वाला है, राइट। आगे देखो, the second pie chart represent percentage wise distribution of amounts invested by five percent in compound interest. और टोटल अमाउंट इन्होंने कितनी इन्वेस्ट की है, छह लाख। मतलब ये पाई चार्ट की वैल्यू हमारे पास कितनी है, छह लाख। जैसे अमर ने अट्ठाईस परसेंट किया तो छह लाख का अट्ठाईस परसेंट अमर करेगा। छह लाख का बीस परसेंट कौन करेगा, दीपक करेगा। छह लाख का सोलह परसेंट कौन करेगा, चंदन करेगा। इस हिसाब से हम लोग Compound Interest का क्या निकाल सकते हैं, प्रिंसिपल निकाल सकते हैं। Compound Interest का क्या निकाल सकते हैं, प्रिंसिपल निकाल सकते हैं। क्लियर है इतने तक सबको? ओके, क्वेश्चन देखें। चलिए क्वेश्चंस पे चलते हैं। तो ये देखो, क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको मैं एक बार पीछे पाई चार्ट्स दिखा देती हूँ, आप उसका आराम से स्क्रीनशॉट ले लो, बिकॉज आगे वाले क्वेश्चंस में ऐसा हो सकता है कि आपको पाई चार्ट ढंग से ना दिखे, मतलब फिगर्स ढंग से ना दिखे। This is the second one. Okay, amount invested by Anil on simple interest at eight percent per annum for four years. अगर मैं अनिल की बात करूं तो प्रिंसिपल मुझे पता होना चाहिए, रेट मुझे पता होना चाहिए, टाइम मुझे पता होना चाहिए। रेट मुझे पता है एट परसेंट है और टाइम मुझे पता है चार साल है। अनिल किसको डिनोट कर रहा है? रेड कलर को। रेड कलर मतलब पच्चीस परसेंट। ये एस आई का है और ये सी आई का है। यहाँ पे हमारे पास टोटल अमाउंट चार लाख थी, जैसे कि पिछले वाले पाई चार्ट में देखा यहाँ पे छह लाख थी। तो चार लाख का पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट मतलब वन बाय फोर, उसने इन्वेस्ट कितना किया? एक लाख रुपए। उसने इन्वेस्ट कितना किया? एक लाख रुपए। अगला देखो, then the amount invested by him on compound interest at five percent per annum for two years. ये सिंपल इंटरेस्ट था, इसको अनिल वन दे देते हैं, इसको अनिल टू दे देते हैं। Compound Interest के लिए देख लेते हैं प्रिंसिपल, रेट और टाइम। रेट हमारे पास है पाँच परसेंट, टाइम हमारे पास है दो साल। प्रिंसिपल कितना है? रेड कलर देखो, छह लाख का बारह परसेंट, छह लाख का बारह परसेंट कितना होता है? Seventy two thousand. The amount invested by Chandan on simple interest at ten percent per annum for eight years. अब चंदन की बात हो रही है, चंदन का भी हमें प्रिंसिपल चाहिए, रेट चाहिए, टाइम चाहिए। तो मुझे रेट पता है कितना है, दस परसेंट है, और टाइम मुझे पता है कितना है, आठ साल है। ये एस आई है, ये सी आई है, ये भी एस आई है। प्रिंसिपल देख लो चंदन का, चंदन कौन से कलर में है? पर्पल कलर में, सिंपल इंटरेस्ट में है। तो चार लाख का तीस परसेंट कितना होता है हमारे पास? चार लाख का तीस परसेंट कितना होता है? एक लाख बीस हजार, फोर थ्री जार ट्वेल्व होता है। Then find the respective ratio of total interest earned by Anil from the amounts invested on simple interest and compound interest and interest earned by Chandan from amount invested on simple interest. उसने बोला है इन दोनों को क्लब करके इसके साथ रेशो निकालना है, मतलब अनिल के दोनों इंटरेस्ट का टोटल लगा के चंदन के इंटरेस्ट से रेशो निकालना है। समझ में आ गई? सबसे पहले यहाँ पे देखो, अनिल का सिंपल इंटरेस्ट निकाले तो एक लाख का आठ परसेंट चार साल के लिए, एक लाख का आठ percent P into R into T कर सकते हैं। तो मेरे पास सिंपल इंटरेस्ट कितना आ गया? एट फोर जार thirty two, thirty two thousand आ गया। चंदन का अगर मैं देखूं, थोड़ा लाइट हो गया ये, सिंपल इंटरेस्ट अभी देख रही हूँ, एक लाख बीस हजार पे दस परसेंट आठ साल के लिए, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना आया? दस परसेंट आठ साल के लिए। कैंसिल आउट कर देते हैं इसको। ट्वेल्व एट हजार कितना होता है? नाइन्टी सिक्स होता है, तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड आ गया। क्लियर?
अब इसका निकाल लेते हैं Compound Interest. तो 72,000 पे 5% दो सालों के लिए। देखो 72,000 हमने इन्वेस्ट किए, पहले साल के अंत में 5% इंटरेस्ट लगा, पहले साल के अंत में 5% इंटरेस्ट लगा, मतलब लगा कितना हमारे पास, 3600 लगा, 5% 3600 होता है। अमाउंट कितनी आई हमारे पास, 75,600। फिर सेकेंड ईयर के एंड में फिर से 5% लगा, 5% कितना होता है, 756 इंटू फाइव करना है तो 38 टू 35 और टू 37। अमाउंट मेरे पास कितनी आ गई, छोड़ो, क्योंकि हमें क्या चाहिए उसका, हमें सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट चाहिए। तो इंटरेस्ट कितना है, 3600 प्लस सैंतीस अस्सी, टोटल कितना हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा 7380। इनका क्या निकालना है, रेशियो निकालना है, तो 80 3 9 और ये हो जाएगा 96,000। निकाल लेते हैं रेशो, किससे काटें इसको, 336 और 17 नहीं जाएगा 3 से, है ना, किससे जा सकता है ये, 2 से काट के देख लेते हैं सिंपल, 1969, तो 1969 तो मुझे यहाँ दिखेगा, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर बन जाएगा। नन ऑफ दीज अगर ना हुआ, इसको भी काटेंगे तो 4800 आएगा। रेशो हमारे पास आ गया, ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर बन जाएगा। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Amar invested his amount on compound interest at 6% per annum for 3 years. अमर के बारे में बात की है Compound Interest की, प्रिंसिपल नहीं पता, रेट पता है 6%, टाइम कितना है 3 साल। And Deepak invested his amount on compound interest at 10% per annum for 4 years. Deepak की अगर मैं बात करूं, प्रिंसिपल मुझे नहीं पता, रेट और टाइम मुझे पता है कितना, 10% 4 इयर्स, और ये है कौन सा, compound interest. Total amount received by Amar while investing on compound interest is approximately what percentage of total amount received by Deepak while investing in compound interest? हमें दोनों की अमाउंट्स निकालनी है और उसका परसेंटेज कर देना है। ये मेरे पास सीआई का ही डायग्राम है, मैंने पहले से इसमें डाल के रखा हुआ है। टोटल हमारे पास अमाउंट कितनी थी, 6 लाख। अब इसमें से अमर और दीपक की देखो, अमर मतलब ब्लू, 6 लाख का 28% कितना होता है हमारे पास, 28 इंटू छः एट फोर, इतना हो जाएगा।
One lakh sixty eight thousand. और अगर मैं किसका देखूं, दीपक का, मतलब blue colour, light blue colour, छह लाख का बीस परसेंट कितना होता है, एक लाख, एक लाख बीस हजार, यही होता है, एक लाख बीस हजार होता है। हमारे पास प्रिंसिपल रेट टाइम आ गया, अब हमें इंटरेस्ट निकालना है। सबसे पहले अमर की बात करती हूँ। One lakh sixty eight thousand उसने लगाया, पहले साल के एंड में उसको छह परसेंट इंटरेस्ट लगा। छह परसेंट इंटरेस्ट लगने का मतलब कितना है, sixteen six are ninety six plus हमारे पास था फोर, तो one zero eight zero, one double zero, one double zero eight zero. तो टोटल अमाउंट हमारे पास कितनी आ गई, इतनी आ गई। फिर उसने और छह परसेंट लगा दिया, ठीक है, फिर उसने और छह परसेंट लगा दिया, तो छह परसेंट इसका और लगा लो, फिर लग जाएगा। ये सेकेंड ईयर होगा, फिर इस अमाउंट पे छह परसेंट और लग जाएगा, ये थर्ड ईयर का आ जाएगा। तो छह परसेंट लगा देते हैं सबसे पहले, पॉइंट लगा के फोर्टी एट, सिक्स एट ज़ार फोर्टी एट हो गया, सिक्स एट ज़ार फोर्टी एट फिर हो गया four, forty two, six, four, one zero, दस हज़ार छः सौ एट्टी फोर पॉइंट एट, मुझे हिंदी नहीं पता इसकी। अब आगे छः परसेंट लगा देते हैं। आ, सबसे पहले अमाउंट लिख लेंगे, point eight four six seven, फिर आ जाएगा एट एट एंड वन, फिर से छः परसेंट लगा देंगे, फिर से छः परसेंट लगाएंगे तो कितना बनेगा, डेसिमल के बाद तीन आ जाएंगे, सिक्स एट ज़ार forty eight, six four ज़ार twenty four, twenty eight two, thirty six eight three, seven six ज़ार forty two five, four forty eight, fifty two five, forty eight और फाइव कितने हो गए, थ्री फोर वन जीरो। तो हमारे पास क्या आ गया इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये वन वन होगा ना, सॉरी। तो ऐड कर लेते हैं इसको, ऐड करने पे हमारे पास कितना आएगा ये एट्टी एट और सिक्स पॉइंट जीरो एट नाइन नहीं जीरो, इतना आ जाएगा। तो हमारे पास अमाउंट इसकी कितनी आ गई, two double zero eight zero point six. अब हमें किसकी देखनी है, दीपक की देखनी है, तो सिंपली इसको भी कर लेंगे। देखो एक लाख बीस हजार रुपए थे, पहले साल के अंत में दस परसेंट इंटरेस्ट जुड़ा, दस परसेंट का मतलब बारह हजार, अमाउंट कितनी बन गई एक लाख बत्तीस हजार। फिर दस परसेंट का इंटरेस्ट जुड़ा, इंटरेस्ट कितना बना तेरह हजार दो सौ, तो अमाउंट कितनी बन गई हमारी fourteen one four five two double zero. फिर थर्ड ईयर के एंड में फिर दस परसेंट जुड़ा, मतलब one four five two zero interest हमारा ऐड हो गया, तो अमाउंट मेरी कितनी बन गई बीस सात नौ पाँच एक, इसको यहाँ लिख लेते हैं one five nine seven two zero. फिर चौथे साल के एंड में फिर दस परसेंट इंटरेस्ट जुड़ गया, दस परसेंट जुड़ेगा तो कितना जुड़ेगा, इतना जुड़ जाएगा, इसको ऐड कर लेते हैं। तो हमारे पास अमाउंट कितनी आ गई, one seven five six nine two. अब हमें क्या करना है, इसका परसेंटेज निकालना है। हमें पता है कि ऊपर वाली अमाउंट डेफिनेटली सत्रह एक लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है, क्योंकि ऊपर वाली अमाउंट दो लाख है, मतलब डेफिनेटली सौ परसेंट से ऊपर का आंसर आएगा। सौ परसेंट से ऊपर का आएगा तो इसको काट दो सीधा सीधा ही। वन से करेंगे तो हमारे पास लगभग लगभग पच्चीस हजार बचेगा ऊपर। फिर उसको किससे करना है, अप्रोक्सीमेशन वन से करेंगे तो दो लाख में से वन सेवेंटी फाइव निकाले, अप्रोक्सीमेटली पच्चीस हजार बच रहा है। फिर पच्चीस हजार और वन सेवेंटी फाइव, तो पच्चीस हजार का मतलब एक हजार और ये हो जाएगा सात, सेवन वन हजार सेवन, बचा कितना तीस, सेवन फोर हजार, वन वन फोर मतलब वन वन फाइव परसेंटेज आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अप्रोक्सीमेशन में हमें चलना है। ये क्वेश्चन भी क्लियर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो, the half of amount invested by Bimal on simple interest is invested in scheme A which offers eight percent per annum for three years. Bimal ने जो अमाउंट इन्वेस्ट करी थी सिंपल इंटरेस्ट पे, बिमल का मतलब ग्रीन कलर, ये सिंपल इंटरेस्ट का है, ये Compound Interest का है। इसका टोटल चार लाख था, इसका टोटल छह लाख है। चार लाख का पंद्रह परसेंट करना है, फिफ्टीन फोर हजार सिक्सटी, चार लाख का पंद्रह परसेंट कितना आ जाएगा, साठ हजार। तो बिमल ने सिंपल इंटरेस्ट में इन्वेस्ट करनी कितनी थी, साठ हजार, लेकिन उसने इन्वेस्ट करी कितनी, हाफ अमाउंट, साठ हजार का हाफ कितना होता है, तीस हजार। किसमें इन्वेस्ट कर दी उसने, सिंपल इंटरेस्ट में। रेट हमारे पास कितना है, एट परसेंट, और टाइम कितना है, तीन साल। सिंपल इंटरेस्ट निकल आएगा। And that of the remaining half on scheme B at six percent per annum for six year. Remaining उसने तीस हजार और किसमें इन्वेस्ट कर दी, स्कीम बी में छह परसेंट, छह, छह परसेंट छह साल के लिए। ठीक है, ये उसने सिंपल इंटरेस्ट पे करी क्योंकि उसने कुछ बोला नहीं। The amount invested by him on compound interest, compound interest में उसने कितनी करी, छह लाख का चौबीस परसेंट। Compound Interest में उसने कितनी करी, छह लाख का चौबीस परसेंट। बीस परसेंट कितना होता है, एक लाख बीस हजार। छह लाख का बीस परसेंट कितना होता है, एक लाख बीस हजार, और चार परसेंट कितना होता है, चौबीस हजार। मतलब उसने टोटल इन्वेस्ट कितनी करी, One lakh forty four thousand उसने इन्वेस्ट कर दी। समझ में आ गई किसमें? Compound Interest में। चार परसेंट पे दो साल के लिए, चार परसेंट पे दो साल के लिए। हमें क्या निकालना है? टोटल इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। देखो, सबसे पहले इसका सिंपल इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। Three three jar nine nine eight jar seventy two, बहत्तर सौ। फिर six six jar thirty six, three jar one zero eight double zero. निकल गया। Compound Interest निकाल लेते हैं। One lakh forty four thousand उसने इन्वेस्ट किया। पहले साल के अंत में चार परसेंट उसको इंटरेस्ट लगा। चार परसेंट का मतलब कितना है? फाइव सेवन सिक्स ज़ीरो लग गया इंटरेस्ट उसको। अमाउंट कितनी निकल के आती है? सात सौ साठ, नौ, चार, एक। फिर दूसरे साल के अंत में फिर चार परसेंट का उसको इंटरेस्ट लगा। चार परसेंट इंटरेस्ट लगने का मतलब क्या है? सिक्स फोर ज़ार twenty four, eight three thirty, nine four jar thirty six, nine three four four jar sixteen, nine one और फाइव। कितना इंटरेस्ट लगा? Five nine nine zero point four. अपने को इंटरेस्ट ही निकालना है तो सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट का टोटल कर लेंगे। दो सौ और आठ सौ हज़ार हो गया। Seven two eight double zero eight double zero आठ हज़ार, ये हो गया अठारह हज़ार। और इसका मैं देखूँ तो मेरे पास कितना है? पाँच हज़ार और पाँच हज़ार दस हज़ार। दस हज़ार के बाद सात सौ और नौ सौ सोलह सौ, ग्यारह हज़ार सोलह सौ, ग्यारह हज़ार छः सौ, फिर साठ है, फिर नब्बे है, मतलब एक सौ पचास और है, मतलब eleven seven fifty point four. दोनों को ऐड कर दो, eleven seven fifty point four. Point four आ रहा है, पॉइंट एट वाला, पॉइंट सिक्स वाला काट दो, fifty seven nine two point four, option number B आपका आंसर बन जाएगा। सिंपल चीजें हैं, बेसिक वही है, अपने को बस इसको लेवल बढ़ा के दिया हुआ है, ठीक है। आगे देखो, this is the question, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो because ये क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व नहीं होता, स्पेस की कमी हो जाती, फिर मैंने आगे सिर्फ इंग्लिश का ही रखा है। इसमें हमें दोनों क्वांटिटीज के बीच का रिलेशन निकालना है कि कौन सी क्वांटिटी किससे बड़ी है। देखो, the amount invested by Chandan on compound interest is invested in scheme Y for two years. Chandan का Compound Interest, ये सी आई का है, ये एस आई का है, ध्यान रखना। चंदन का मतलब पर्पल कलर, ये छह लाख थी, ये चार लाख थी। छह लाख का सोलह परसेंट, सिक्सटीन सिक्स आर नाइन्टी सिक्स, मतलब चंदन ने कितना इन्वेस्ट किया? छियानवे हजार, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। तो क्वांटिटी वन हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास प्रिंसिपल कितना आया? Ninety six thousand. Scheme Y में इन्वेस्ट किया टाइम दो साल के लिए, और हमें अमाउंट कितनी मिली? इतनी मिली। अमाउंट कितनी मिली? One two zero four two two point four.
At the end of two years find the rate of interest. देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ये जो हम लोग करते आ रहे हैं Compound Interest का, इसके अलावा भी मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था बेसिक क्लास में, which was amount equal to principal 1 plus rate upon 100 into time. मैंने आपको ये चीज बताई थी, डेफिनेटली बताई थी, यही फॉर्मूला अब काम आएगा। देखो उस फॉर्मूले से बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाएगा क्योंकि रेट हमारे पास नहीं है, है ना। अमाउंट कितनी है 120422.4, प्रिंसिपल कितना है 96,000, रेट हमारे पास नहीं है तो 1 प्लस रेट अपॉन 100, और पावर कितनी आ जाएगी 2, क्योंकि टाइम कितना है 2 साल। इसको इसके डिवाइड में ले जाओ 120422.4 divided by 96,000, 1 plus rate upon का स्क्वायर। अब यहाँ से स्क्वायर उठा के इधर स्क्वायर रूट नहीं कर सकते क्योंकि हमें इसका प्रॉपर स्क्वायर रूट अभी नहीं पता है ना, 96,000 का भी प्रॉपर स्क्वायर रूट नहीं पता। हम लोग इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं, ना 4 से काटने की कोशिश इसको करते हैं, 30105.6, इसको काटेंगे तो फोर टू ज़ार और फोर ज़ार चौबीस हज़ार। फिर से हम लोग 4 से काटने की इसको कोशिश करते हैं तो हमारा कितने पे आएगा 7526.4 और ये आ जाएगा 6000। इसको इधर ले आते हैं, 6 से सीधा काटने की कोशिश कर लेते हैं, कटेगा तो सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व और सिक्स वन ज़ार सिक्स, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, बचा कितना थर्टी टू, फाइव ज़ार ट्वेंटी सिक्स, फोर ज़ार फोर ज़ार, ये कितना आ जाएगा, इतना आ गया, ठीक है। अब हमारे पास है 1 प्लस आर अपॉन 100 का स्क्वायर रूट। अगर आप इस टीजर को ध्यान से देखो 12544, तो आपको डेफिनेटली पता है ये किसका है, आपको डेफिनेटली पता है ये किसका स्क्वायर बनता है, 112 का बनता है ना, 112 का स्क्वायर यही होता है, ये 112 का स्क्वायर है, ये 100 का स्क्वायर है, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल, तो आर डिवाइडेड बाय 100 कितना हो जाएगा, 112 बाय 100 माइनस 1, तो कितना आ जाएगा 12। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास कितना आया 12%। क्लियर। अब मैं सेकंड वाले का निकाल लेती हूँ। क्वांटिटी सेकंड में क्या बोला है, 1/4 of the amount invested by Amar on simple interest. Amar, Amar ने सिंपल इंटरेस्ट में कितनी करी 20%, 4 लाख का 20% कितना होता है 80,000, और 80,000 का 1/4 कितना होता है 20,000, प्रिंसिपल आ गया 20,000। टाइम कितना है 5 साल के लिए की है तो 5 इयर्स, और इंटरेस्ट कितना है 15,000, सिंपल इंटरेस्ट कितना है 15,000। हमें क्या निकालना है रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट बराबर किसके होता है principal into rate into time divided by 100। तो 1000 से 1000 को काट दो, ये हो जाएगा 3, ये हो जाएगा 4, ये हो जाएगा 25।
अच्छा यहाँ पे पाँच था ना, और ये हो जाएगा पाँच, तो थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, रेट कितना आ गया हमारे पास फिफ्टीन परसेंट, रेट कितना आ गया फिफ्टीन परसेंट। तो बारह परसेंट बढ़ा है या पंद्रह परसेंट बढ़ा है? पंद्रह परसेंट बढ़ा है, मतलब बारह परसेंट कम है। Quantity one is less than quantity two, option number B आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर? अगले पे चलते हैं आप, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो because फिर आगे हम लोगों ने इंग्लिश में करना है। देखो क्या बोल रहा है, अमाउंट इन्वेस्टेड बाय केशा, हमें क्या निकालना है, total interest earn by Kesha on amount invested on compound interest. पहली स्टेटमेंट वो दे रहा है कि अमाउंट जो केशा ने इन्वेस्ट करी है Compound Interest पे वो बीस परसेंट ज्यादा है किससे, दीपक ने जो सिंपल इंटरेस्ट पे करी है। देखो सबसे पहली बात, हम लोग बिना सॉल्व किए करेंगे इसको, बिना सॉल्व किए करेंगे। अगर मुझे केशव का Compound Interest निकालना है तो मुझे उसके लिए प्रिंसिपल भी चाहिए होगा, रेट भी चाहिए होगा, टाइम भी चाहिए होगा, ठीक है। अगर मैं बेसिक स्टेटमेंट से देखूँ तो मेरे पास कुछ भी नहीं है, अगर मैं फर्स्ट स्टेटमेंट से देखूँ तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ क्या आ जाएगा, प्रिंसिपल, क्योंकि उसने बोला दीपक से बीस परसेंट ज्यादा है। दीपक हमारे पास है, दीपक हमारे पास डेफिनेटली है, चार लाख का दस परसेंट हो जाता, उससे बीस परसेंट ज्यादा है। प्रिंसिपल हमारे पास इसका फर्स्ट स्टेटमेंट से आ जाता, लेकिन ना तो रेट आया ना ही टाइम आया, तो क्या आंसर निकल सकता है? बिल्कुल भी नहीं निकल सकता। अब मैं सेकंड स्टेटमेंट से देखूँ तो Keshav invested his amount on compound interest for two years at at five percent rate. Rate हमारे पास आ गया, टाइम हमारे पास आ गया, लेकिन प्रिंसिपल नहीं आया। तो क्या खाली और खाली सेकंड स्टेटमेंट से आंसर निकल सकता है? बिल्कुल भी नहीं निकल सकता। ना तो बेसिक स्टेटमेंट में हमें कुछ दिया था और ना ही सेकंड स्टेटमेंट में प्रिंसिपल दिया है। मतलब स्टेटमेंट वन अकेली और स्टेटमेंट टू अकेले से आंसर नहीं आएगा, और अगर दोनों से नहीं आ रहा तो इधर और केस भी डेफिनेटली नहीं बनेगा। अब देखो, अगर मैं स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू को कंबाइन कर दूँ तो स्टेटमेंट वन से प्रिंसिपल मेरा यहाँ मैं डाल सकती हूँ, प्रिंसिपल भी आ गया, रेट भी आ गया, टाइम भी आ गया। दोनों स्टेटमेंट अगर मैं यूज करूँगी तो मेरे पास आंसर आ जाएगा option number D, both the statements are sufficient to answer. बिना कुछ किए हम लोग अपना सिर्फ लॉजिक लगाएँगे कि हो सकता है या फिर नहीं हो सकता। आपको भी इसी तरीके से सॉल्व करना है। This is a smart move, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। एक बार आप इसको अच्छे से देख लीजिए ग्राफ को, और स्क्रीनशॉट भी ले लेना क्योंकि आगे फिर शायद हो सकता है कि प्रॉपरली आपको ना दिखे। Percentage of interest in various schemes बता रहा है। स्कीम ए में ये सिंपल इंटरेस्ट है, ये Compound Interest है। ब्लू वाला सिंपल को दिखा रहा है और रेड वाला कंपाउंड को दिखा रहा है। और यहाँ पे total amount invested by Lalita in different schemes बताई है कि मतलब परसेंटेज जो उसके पास टोटल अमाउंट थी उसका पच्चीस परसेंट उसने ए में किया, तीस परसेंट उसने बी में किया, पंद्रह परसेंट उसने सी में किया। सिमिलरली जैसे हम लोगों ने परसेंटेज पाई चार्ट की की थी वैसे इसने लाइन ग्राफ में दे दी। समझ में आ गया? स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, ठीक है।
देखो क्वेश्चन को, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि हम क्वेश्चन इंग्लिश में ही करेंगे, अदरवाइज स्पेस की कमी काफी ज्यादा हो जाएगी। Okay, there was four generations in a family. कुछ एरर है ना, एरर मुझे बताना। There was four generations in a family tree. Sohan, Sohan के पापा, सोहन के ग्रैंडफादर, सोहन के ग्रेट ग्रैंडफादर, मतलब उसके ग्रैंडफादर के भी father. The great grandfather whose age was 85 years in 1862 had 50,000 of the property with him. पचास हजार की प्रॉपर्टी थी 1862 में जब वो 85 इयर्स के थे। Whom he sold to a zamindar and invested it in a scheme A at simple interest. उसने जमींदार को सेल कर दी जो उसकी जमीन थी, और जो अमाउंट उसको मिली वो सिंपल इंटरेस्ट पे स्कीम ए में उसने लगा दी। He died in 1870. 1870 में उनकी डेथ हो गई। After his death Sohan grandfather received the total amount. तो सबसे पहले देखो, यहाँ से शुरू कर रही हूँ 1862 से। 1862 से 1870 तक सोहन के ग्रेट ग्रैंडफादर जिंदा थे। पचास हजार की प्रॉपर्टी उन्होंने, अ, बेच दी, क्योंकि इसने, इन्होंने नहीं बोला ना कि कितने की बेची है, तो हम यही मानेंगे कि पचास हजार की बेच दी, ठीक है। और उन्होंने स्कीम ए में सिंपल इंटरेस्ट पे लगा दी। स्कीम ए का सिंपल इंटरेस्ट यहाँ से अगर मैं देखूँ तो कितना था, दस परसेंट था, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, दस परसेंट। और टाइम पीरियड देखो 1962 से 1970 के बीच में लगाई, तो टाइम कितना हो गया, आठ साल। फिर 1870 से आगे शुरू होता है सिलसिला, जिसमें सोहन के ग्रैंडफादर के पास क्या आ जाती है, सारी की सारी अमाउंट आ जाती है, मतलब यहाँ पे उनके पास अमाउंट आ जाएगी। He invested it in scheme B in the year 1991. 1991 में उन्होंने बी में इन्वेस्ट करी, ये ए में करी थी, अब उन्होंने बी में करी। At compound interest and died after 2 years on the date of investment. Investment उन्होंने करी 1991 में और 1993 में उनकी मौत हो गई, मतलब कब, 2 साल के बाद, ठीक है, समझ में आ गई। तो 1870 से लेके 1991 के बीच में कुछ भी चीज नहीं हुई, ना कुछ इन्वेस्टमेंट हुई, ना कुछ उन्होंने निकाला, लेकिन उन्होंने 1991 में इन्वेस्ट कर दिया। अगर इस पीरियड की बात करूँ तो जो उनको अमाउंट मिली थी उस अमाउंट को इन्होंने, अ, कौन से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे किया था, स्कीम बी पे Compound Interest पे। स्कीम बी का Compound Interest देखो कितना है, 15% है। तो 15%, अ, कितने साल के लिए, 1991 से 1993, 2 साल के लिए Compound Interest पे। ये किस पे था, सिंपल इंटरेस्ट पे था। Uh, after that Sohan father received 25 less than the total amount. देखो 1993 थोड़ा यहाँ बना लेते हैं, तो 1993 में उनकी मौत हो गई। जब उनकी डेथ हुई, उनकी डेथ पे सोहन के फादर को सारी की सारी अमाउंट मिल गई। तो यहाँ से सो, सोहन के फादर को अमाउंट मिली, सोहन के फादर को, सोहन के ग्रैंडफादर को और सोहन के ग्रेट ग्रैंडफादर को। ठीक है, ये फादर आ गए और उनको अमाउंट से पच्चीस रुपए कम मिले। And he invested partly in scheme A at compound interest and partly in scheme D at simple interest. Scheme A में Compound Interest में किया और स्कीम डी में सिंपल इंटरेस्ट में किया। स्कीम ए का Compound Interest दस परसेंट है और स्कीम डी का सिंपल इंटरेस्ट कितना है? ये स्कीम डी है ना, ये देखो पाँच छः सात आठ, कितना परसेंट है? आठ परसेंट। दस परसेंट और आठ परसेंट। ए का है दस परसेंट, डी का है आठ परसेंट। ये दस परसेंट सिंपल इंटरेस्ट पे किया, ये आठ परसेंट Compound Interest पे किया। The ratio of investment done by Sohan, Sohan's father in scheme A to scheme D is three is to four. उन्होंने ये जो अमाउंट थी, ये जो पूरी अमाउंट थी, उसका बंटवारा कौन से कौन से रेशो में किया? सिंपल इंटरेस्ट Compound Interest में थ्री इज टू फोर के रेशो में। कुछ कुछ समझ में आ गया कि मामला चल क्या रहा है, तो इसको ना थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। पहले ही अगर मैं 1862 से 1870 की बात करूं तो मेरे पास टोटल इंटरेस्ट कितना आया, उससे अमाउंट कितनी आई हम निकाल सकते हैं। प्रिंसिपल हमारे पास था पचास हजार, रेट हमारे पास था दस परसेंट और टाइम हमारे पास था कितने साल? आठ साल। तो सिंपल इंटरेस्ट कितना निकल जाएगा? Fifty thousand into ten percent into eight, पांच हजार इंटू आठ कितना होता है? चालीस हजार। अमाउंट पचास हजार थी, प्रिंसिपल पचास हजार था, इंटरेस्ट चालीस हजार लगा, मतलब ये अमाउंट कितनी बन गई? नब्बे हजार। अमाउंट कितनी बन गई? नब्बे हजार। ठीक है, अब मैं सोहन के ग्रैंडफादर के बारे में बात करूंगी। उन्होंने इस पीरियड में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करी, मतलब नब्बे हजार का नब्बे हजार ही रहा। 1991 में इन्वेस्टमेंट करी पंद्रह परसेंट दो साल के लिए। प्रिंसिपल है नाइन्टी थाउजेंड और रेट है पंद्रह परसेंट, टाइम है दो साल। तो यहां से अमाउंट निकाल सकते हैं। देखो नब्बे हजार थी, पहले साल के अंत तक पंद्रह परसेंट इंटरेस्ट लगा, नब्बे हजार का पंद्रह percent nine fifteen nine jar one thirty five होता है, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो अमाउंट हमारे पास कितनी बनी? एक लाख तीन हजार पाँच सौ। फिर से इस पे पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट लगा और सेकेंड ईयर के एंड में हमें कुछ ना कुछ अमाउंट मिल जाएगी। तो इसका फिर से पंद्रह परसेंट निकाल लेते हैं। पंद्रह परसेंट क्या होता है? थ्री बाई ट्वेंटी, इसका थ्री बाई ट्वेंटी कर लेंगे तो ये हो जाएगा five one seven five, seventy five into three one fifty plus seventy five two two five, five fifteen five twenty five हमारे पास इसका क्या आ गया? इंटरेस्ट आ गया।
तो अमाउंट कितनी आ जाएगी? 525 और 500, 1025, तीन और पाँच आठ नौ। अब ये जो हमारे पास अमाउंट आई है किसकी आई है? इस पीरियड की आई है, ठीक है। मतलब सोहन के फादर को कितने रुपए मिले होंगे, सोहन के ग्रैंडफादर की डेथ पे कितने रुपए हुए होंगे? One lakh nineteen thousand zero two five, है ना। अब बोला था कि सोहन के फादर को इससे 25 कम मिलेंगे, मतलब सोहन के फादर को कितने मिले होंगे? 1,19,000। उन्होंने स्कीम ए के अंदर Compound Interest पे इन्वेस्ट किया था। अच्छा ये Compound Interest था, सॉरी, और यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट पे किया था, उल्टा लिख दिया ना मैंने। Compound Interest 10% था ना, हाँ 10% था। ये Compound Interest पे किया था, ये सिंपल इंटरेस्ट पे किया था, और किया किस रेशो में था? थ्री इज टू फोर में। इसको थ्री इज टू फोर में डाल दो, टोटल पता है, रेशो का टोटल पता है, कितना आ जाएगा? एक की वैल्यू 17,000 है तो तीन की कितनी हो जाएगी? 51,000, और चार की कितनी हो जाएगी? 68,000। इसके आगे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो हमें पता है सोहन के फादर ने इतने इतने इन्वेस्ट किए थे स्कीम ए और स्कीम डी के अंदर। अब हम लोग चलेंगे फर्दर क्वेश्चंस पे। Find the amount received by Sohan if his father dies after three three years of investment. जब उन्होंने, उनके फादर ने इन्वेस्टमेंट करी थी, उसके 3 साल बाद उनकी, अ, मृत्यु हो गई, तो मतलब उसके बाद पैसा किसको मिल जाएगा? सोहन को। तो वही अमाउंट निकाल लिया। हमें पता था कि उन्होंने स्कीम ए के अंदर प्रिंसिपल मतलब 51,000 इन्वेस्ट किया था। किस पे किया था? Compound Interest पे इन्वेस्ट किया था। टाइम आ जाएगा 3 साल, क्योंकि 3 साल के बाद सोहन को मिलेगा ना। और रेट कितना है हमारे पास? 10%। ये मैंने यहाँ से देखा है ये चीज। सिमिलरली डी में 68,000 रुपीज इन्वेस्ट किए थे, 68,000 रुपीज इन्वेस्ट किए थे, प्रिंसिपल आ गया, टाइम कितना है 3 साल और रेट कितना है 8%। ये किसका है? स्कीम डी का। दोनों की अमाउंट निकाल लेंगे। सबसे पहले एक ही देखो, 51,000 रुपीज उसने पहले साल में लगाए, पहले साल के अंत में 10% इंटरेस्ट लग गया, 10% मतलब 5100, तो अमाउंट हमारे पास कितनी आ जाती है? 56,100। फिर दूसरे साल के एंड में फिर 10% लग गया, कितना लगा? 5610, तो हमारे पास अमाउंट कितनी आ जाएगी? सौ सात सौ, six one seven one zero, am I right? फिर तीसरे साल के अंत में फिर उनको क्या लग गया? 10% का इंटरेस्ट लग गया, 10% मतलब 6171, तो हमारे पास अमाउंट कितनी आ जाएगी? 67881। हमारे पास अमाउंट कितनी आ गई? 67881, ये हमारे पास अमाउंट आई है। सिमिलरली सिंपल इंटरेस्ट 68,000 पे 3 साल के लिए 8% के रेट पे लगाया, एट थ्री ज़ा twenty four, twenty four into six eighty, six eighty को मैं सात सौ माइनस बीस भी बोल सकती हूँ, into twenty four, twenty four into seven हो जाएगा nine, one six eight zero, ये हो जाएगा, और इंटू टू कितना हो जाएगा फोर एटी, माइनस कर देते हैं, हमारे पास आ जाएगा बीस तीन छः एक, one six three to zero. हमारे पास इंटरेस्ट कितना आ गया one six three to zero, तो अमाउंट कितनी हो जाएगी sixty eight thousand plus one six three to zero which equals to eighty four thousand three hundred and twenty. कितना आ गया eighty four thousand three hundred and twenty. उसने पूछा था टोटल अमाउंट, तो सिंपल इंटरेस्ट की भी अमाउंट आ गई, कंपाउंड की भी आ गई। इसका टोटल कर लो, एट्टी वन प्लस ट्वेंटी कितना होता है हंड्रेड एंड इलेवन, मतलब यूनिट डिजिट इलेवन आएगी, तो यूनिट डिजिट सिर्फ इसकी इलेवन है, प्रोबेबल आंसर सी बनेगा, ये तो आप कैंसिल आउट ही कर दो। इसको टोटल भी करके देख लेते हैं, तो एट्टी वन, आगे से करते हैं, सिक्स और eight one lakh forty thousand, seven और फोर इलेवन, फिर हो जाएगा एट हंड्रेड और आ, कितना हो जाएगा एट हंड्रेड और थ्री हंड्रेड इलेवन हंड्रेड, फिर हो जाएगा एट्टी वन और ट्वेंटी वन वन वन, तो यहाँ से देखेंगे तो ये हो जाएगा one five two one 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 zero one होगा, two two zero one. Option number C ही आपका आंसर बन रहा है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो, Lalita invested eighty thousand according to the investment plan, eighty thousand उसने इन्वेस्ट किया। What will be the difference in the interest earned if she invest all her money at simple interest for four years and compound interest for two years following the investment plan? तो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, उसने बोला कि एट्टी थाउजेंड का जो उसका प्लान है, एट्टी थाउजेंड उसने इन्वेस्ट किए इन्वेस्टमेंट प्लान के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हमें इन्वेस्टमेंट प्लान पता था। ए में उसने कितना इन्वेस्ट किया पच्चीस परसेंट, बी में उसने कितना इन्वेस्ट किया तीस परसेंट, राइट। तो ए में उसने किया पच्चीस परसेंट, बी में उसने किया तीस परसेंट और फिर सी डी ई में कितना किया पंद्रह परसेंट, सत्रह परसेंट और ये हो जाएगा दस, ग्यारह, बारह, तेरह परसेंट, पंद्रह, सत्रह और तेरह परसेंट टोटल अमाउंट का। ये टोटल अमाउंट का मतलब अस्सी हजार का उसने क्या किया है, बाइफर्केशन किया है। क्लियर, समझ में आ गई? उसने बोला है कि हमें डिफरेंस बताना है, अगर वो सारी की सारी अमाउंट पहले सिंपल इंटरेस्ट पे लगाती है चार साल के लिए, फिर उसने बोला Compound Interest पे लगाती है दो साल के लिए, उन दोनों का डिफरेंस। इसने करने को क्या बोला है, सीधी सी बात, सबसे पहले इसका हमें निकालना पड़ेगा कि कितना कितना आता है, ठीक है। तो ये तो सौ परसेंट टोटल बन रहा है और ये अस्सी हजार है, तो सौ परसेंट अगर अस्सी हजार के बराबर है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, आठ सौ। पच्चीस परसेंट की कितनी आएगी, पच्चीस इंटू आठ बीस हजार। तीस परसेंट की कितनी आएगी, चौबीस हजार। पंद्रह परसेंट की कितनी आएगी, फिफ्टीन एट हजार, या फिर मैं कहूँ थर्टी फोर हजार, बारह हजार। सत्रह परसेंट की कितनी आएगी, इतनी आ जाएगी। और तेरह परसेंट की कितनी आएगी, दस हजार चार सौ। ये उसने इन्वेस्टमेंट करी किस किस में, ए बी सी डी और ई में। सबसे पहले उसने बोला है कि वो सारे के सारे प्लान्स में सिंपल इंटरेस्ट में लगाती है चार साल के लिए। यहाँ पर डबल मेहनत होगी देखना। ए की बात करूं तो उसका सिंपल इंटरेस्ट कितना आएगा, बीस हजार रुपए उसने लगाए चार साल के लिए, और ए का इंटरेस्ट कितना है, दस परसेंट है। बी की बात करूं तो यहाँ पे इंटरेस्ट कितना है, बीस परसेंट, फिर ये दस ग्यारह बारह परसेंट, ये हो जाएगा आठ परसेंट, और यहाँ पे ये हो जाएगा कितना हो जाएगा, ग्यारह परसेंट। चौबीस हजार उसने लगाए चार साल के लिए बीस परसेंट पे। सी की बात कर लेते हैं, बारह हजार उसने लगाए चार साल के लिए, इंटरेस्ट कितना है, बारह परसेंट। फिर डी की बात कर लेते हैं, तेरह छः सौ उसने लगाए चार साल के लिए आठ परसेंट पे। फिर ई की बात कर लेते हैं, दस हजार चार सौ लगाए चार साल के हिसाब से ग्यारह परसेंट पे। ये उसका क्या आ जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट सभी के सभी सालों का, अगर वो सारी की सारी अमाउंट सिंपल इंटरेस्ट में इन्वेस्ट करती है। अब उसने बोला है सेकंड केस है अगर वो Compound Interest में इन्वेस्ट करती है, Compound Interest में ए की बात करूं तो उसने बीस हजार रुपए लगाए सबसे पहले, इंटरेस्ट कितना है, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, सोलह सत्रह अठारह परसेंट, पाँच परसेंट और नौ परसेंट। दस परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए, पहले साल लगाया दस परसेंट, कितना लगा दो हजार, अमाउंट कितनी आई बाईस हजार। फिर कितना लगा दस परसेंट, इंटरेस्ट कितना लगा बाईस सौ रुपये। सिमिलरली अगर मैं बी की बात करूं, अच्छा यहाँ से ए का टोटल इंटरेस्ट कितना आ गया फोर्टी टू हंड्रेड, दो हज़ार प्लस बाईस सौ। बी की बात करूँ तो चौबीस हज़ार पे कितना परसेंट लग रहा है? पंद्रह परसेंट। पहले साल पंद्रह परसेंट लगा, पंद्रह परसेंट लगाओ तो ये बारह इंटू तीस भी बोल सकते हैं, छत्तीस सौ। अमाउंट कितनी आ जाएगी हमारे पास? ट्वेंटी सेवन सिक्स हंड्रेड। फिर इस पे फिर पंद्रह परसेंट लगा, इस पे पंद्रह परसेंट लगाएँगे तो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी सेवन सिक्स हंड्रेड का थ्री बाई ट्वेंटी। पंद्रह परसेंट को मैं थ्री बाई ट्वेंटी भी बोल सकते हैं हम लोग। वन थ्री एट जीरो, तो ये twenty four, thirteen three ज़ार थर्टी नाइन, थर्टी नाइन और two is forty one, four one four zero. तो उसका टोटल इंटरेस्ट हमारे पास कितना आ जाता है? Seven forty, seven thousand seven hundred and forty rupees, है ना। सिमिलरली आपको सी का निकालना है, फिर डी का निकालना है, फिर ई का निकालना है, और ऐसे ही आपको सारे के सारे सिंपल इंटरेस्ट ऐड करके, सारे के सारे Compound Interest ऐड करके उनका डिफरेंस निकालना है। ठीक है, समझ में आ गई? जैसे ए का निकालना वैसे ही बी का निकालना है, फिर वैसे ही सी का निकालना है, फिर वैसे ही डी का निकालना है, फिर वैसे ही ई का निकालना है। सबका टोटल करेंगे Compound Interest का, सिर्फ इंटरेस्ट का, अमाउंट का नहीं, इंटरेस्ट का टोटल करेंगे और सिंपल इंटरेस्ट के टोटल से हम लोग क्या कर देंगे? माइनस, तो हमारे पास डिफरेंस आ जाएगा। This question is your homework. अगला देखो, Lalita invested all her money in scheme B at compound interest for three years. उसकी सारी की सारी मनी बी स्कीम में जाती है Compound Interest पे तीन साल के लिए। इसका Compound Interest कितना है? पंद्रह percent. While her sister Babita invested her money in scheme D at compound interest for four years. Compound interest कौन सी स्कीम का? डी का। कितना है? पांच परसेंट है चार साल के लिए। Total amount received by Lalita is approximately what percent to the total amount received by Babita. Lalita की अमाउंट जो है वो बताना है बबीता की अमाउंट का कितना परसेंट है अगर उन दोनों ने इन्वेस्टमेंट कितने में करी है? फाइव इज टू थ्री में, पांच रेशो तीन में। तो देखो पांच रेशो तीन ले लो या पचास तीस ले लो या पांच हजार तीन हजार ले लो या पचास हजार तीस हजार ले लो, आंसर आपका सेम ही आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जीरोस तो कैंसिल ही हो जानी है, है ना। तो इसको आप पांच तीन भी ले सकते हो, पांच सौ तीन सौ भी ले सकते हो, पांच हजार तीन हजार भी ले सकते हो और पचास हजार तीस हजार भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। हम लोग लेंगे पचास हजार और तीस हजार, उससे वैल्यू थोड़ी सी इजी हो जाएंगी। ललिता की अगर मैं बात करूं तो उसने पचास हजार रुपए लगाए, है ना। किसी भी आप इसको पांच लाख तीन लाख भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है। पंद्रह परसेंट पे लगाए, ठीक है, तो पहले साल उसको पंद्रह परसेंट लगेगा, कितना आ जाएगा? सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो अमाउंट बन गई फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड। फिर उसको पंद्रह परसेंट लगा, पंद्रह परसेंट लग गया मतलब दस परसेंट, तो या फिर मैं सीधा थ्री बाई ट्वेंटी कर देती हूँ, five seven five double zero into three by twenty, ये इजीली कैंसिल आउट हो जाएगा। Two eight seven five, seventy five, two twenty five, four six two eight six two five, और यहाँ पे फिर एट सिक्स टू फाइव लगा तो ये ट्वेंटी फाइव बन जाएगा सिक्स सिक्स वन टू फाइव, फिर पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा। समझ में आ रही है? अमाउंट हमारे पास क्या निकल के आएगी, अमाउंट हमारे पास क्या निकल के आएगी, ध्यान देना। अगर मैं बोल रही हूँ ये सौ परसेंट है, उसमें पंद्रह परसेंट ऐड किया तो इसका एक सौ पंद्रह परसेंट निकल के आएगा ना। जैसे पचास हजार में पंद्रह परसेंट ऐड किया, या फिर मैं कहूँ पचास हजार का एक सौ पंद्रह परसेंट करो तो भी तो यही अमाउंट आती है ना हमारे पास, है ना। ये सौ परसेंट है, ये पंद्रह परसेंट है, एक सौ पंद्रह परसेंट, तो ललिता की अमाउंट कितनी निकल के आई, six six one two five का एक सौ पंद्रह परसेंट। इसका आंसर नहीं निकालते, कैंसिल आउट इजी हो जाएगा। अब बबीता की अमाउंट निकाल लेते हैं। अब बबीता का निकाल लेते हैं। देखो उसने तीस हजार रुपए लगाए थे स्कीम डी में पांच परसेंट के हिसाब से चार साल के लिए, पहले पांच परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, पांच परसेंट लगाओ पंद्रह सौ, अमाउंट बनी three one five double zero. फिर पांच परसेंट लगाया तो ये seventy five, fifteen seventy five, amount कितनी बन गई three three zero seven five. फिर पांच परसेंट का इंटरेस्ट लगा, अब three three zero seven five पे फिर से पांच परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, तो देखो seventy five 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 ज़ा twenty five, thirty five seven three, फिर फिफ्टीन, ये आ जाएगा और परसेंट लगा तो one six five three point seven five. तो हमारे पास अमाउंट कितनी आ जाएगी, देखो ऐड कर लेते हैं इसको, point seven five eight two seven three four, thirty four thousand इतनी अमाउंट आ गई। फिर उस पर पाँच परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा क्योंकि चार साल के लिए, राइट। अब चार साल के लिए तो मैं बोलूंगी ये सौ परसेंट है, ये पाँच परसेंट है, तो ये इसका एक सौ पाँच परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं three four seven two eight point seven five का एक सौ पाँच परसेंट, परसेंट से परसेंट गया तो ये कैंसिल आउट हो गया। अब ये इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, थोड़ा इजी हो जाएगा। Six six one two five into one one five divided by three four seven two nine लिख लेते हैं राउंड ऑफ करके, इंटू एक सौ पाँच, इक्कीस तेईस। अब इसको काटना पड़ेगा, सात सौ तीस ही कर लें अप्रोक्सीमेशन, सात सौ तीस कर लेते हैं। सात सौ तीस करेंगे तो हम लोग इसको पच्चीस से काट सकते हैं, ट्वेंटी फाइव वन ज़ार twenty five, ninety seven, three ज़ार सेवेंटी फाइव, नाइन्टी सेवन और सेवेंटी फाइव बच्चे कितने, twenty two, two two three, नाइन ज़ार टू टू फाइव होता है तो एट ज़ार पे जाएगा, फिर बचा टू थर्टी, तो ट्वेंटी फाइव से तो ये नहीं कट रहा, ट्वेंटी फाइव पे तो ये नहीं जाएगा, तो फिर किस पे जाएगा? अगर मैं अप्रॉक्सीमेशन भी यूज़ करूँ तो नाइन ज़ार टू ट्वेंटी फाइव होता है, ये वन थ्री एट नाइन हो जाएगा और ये हमारे पास हो जाएगा टू सिक्स, फिर फोर ज़ार हंड्रेड, फिर फाइव ज़ार, ठीक है। अब वन थ्री एट नाइन का अगर मैं डबल करूंगी तो मेरे पास कितना आता है, वन थ्री एट नाइन का डबल सिक्सटीन, तो ये सेवनटीन हो जाएगा, फिर two six seven eight, two six seven eight आता है, ये डबल से हल्का सा कम है। अगर ये डबल से हल्का सा कम है मतलब इसको मैं वन पॉइंट एट या फिर वन पॉइंट नाइन बोल सकती हूँ, वन पॉइंट एट या फिर वन पॉइंट नाइन के करीब बोल सकती हूँ, क्योंकि डबल से हल्का सा कम है, बिल्कुल हल्का सा कम है। वन पॉइंट एट या वन पॉइंट नाइन पे चला जाना चाहिए। और अगर ट्वेंटी वन और ट्वेंटी थ्री को देखो तो ट्वेंटी वन वन ज़ार ट्वेंटी वन, फिर ट्वेंटी बचता है, तो फिर ये नाइन ज़ार इतना आ जाएगा हमारे पास, वन पॉइंट जीरो नाइन पे जाएगा ना, वन पॉइंट जीरो नाइन पे। तो हम देख लेते हैं कि वन पॉइंट नाइन होगा या वन पॉइंट एट होगा, तो फिर उससे आंसर हमारा अप्रॉक्सीमेशन के हल्का सा करीब तो आ जाएगा। ये कम कितना है इससे देख लेते हैं, थर्टी थ्री कम है, थर्टी थ्री कम है मतलब ये उसके एक परसेंट हमारे पास होता है छब्बीस, और नाइन पे जाएगा तो करके देख लेते हैं, वन थ्री एट नाइन को इससे डिवाइड कर देंगे तो ये वन आ जाएगा, वन थ्री एट नाइन बचेगा हमारे पास कितना, टू सिक्स फोर फोर फाइव में से हमने वन थ्री एट नाइन घटा दिया तो हमारे पास बच गया ये one two eight six, one two eight six से जाना तो ये डेफिनेटली नाइन पे जाएगा, मतलब ये वन पॉइंट नाइन के करीब करीब आएगा। तो one point nine into one point zero nine करना है, one point nine into one point zero nine करना है, दो सौ से हल्का सा ऊपर होगा ये, दो सौ से हल्का सा ऊपर होगा ना, दो से हल्का सा ऊपर होगा, अगर दो से हल्का सा ऊपर होगा मतलब टू जीरो नाइन करीब करीब उसमें है, तो टू जीरो नाइन हमारा आंसर हो जाएगा, वन नाइनटी एट हमारा नहीं होगा क्योंकि दो सौ से ये ऊपर है नीचे नहीं है। क्लियर? अप्रोक्सीमेशन यूज किया है, हाँ इसमें कैलकुलेशन ज्यादा थी। अगला क्वेश्चन देखो, स्क्रीनशॉट ले लो फिर हम लोग करते हैं क्योंकि यहाँ पे ग्राफ पूरे नहीं आ रहे थे। देखो, difference between the interest earned by Lalita on investing in scheme B at simple interest. Scheme B में उसने तीस परसेंट इन्वेस्ट किया और स्कीम बी का सिंपल इंटरेस्ट कितना है हमारे पास, बीस परसेंट है for three years, and scheme C at compound interest for two years for rupees, uh, invest उसने किए रुपीज एक्स। स्कीम सी में Compound Interest हमारे पास है फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन परसेंट और उसने इन्वेस्ट कितना किया, पंद्रह परसेंट।
Sum of interest earned by Lalita on investing in scheme A and scheme C at simple interest for two years for rupees X. Investment उसकी दोनों में सेम है, ये आप ध्यान रखना। यहाँ पे भी रुपीज एक्स है, यहाँ पे भी रुपीज एक्स है। इन्वेस्टमेंट उसकी सेम है मतलब हम लोग टोटल चीज सेम ले सकते हैं। हम लोगों को टोटल इन्वेस्टमेंट सेम लेनी पड़ेगी, मतलब हम लोग मान सकते हैं कि उसने दस हजार रुपए, बीस हजार रुपए, तीस हजार रुपए, कुछ भी कितने भी रुपीज उसने टोटल सभी स्कीम्स में इन्वेस्ट किए, क्योंकि हमें परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन देना ना इसका। तो मैं बोलूंगी इसने एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए, ठीक है। उसमें से तीस परसेंट उसने किसमें किए, बी में, और पंद्रह परसेंट उसने किसमें किए, सी में। अगर मैं इसकी बात करूं तो स्कीम बी में सिंपल इंटरेस्ट पे किए, एक लाख का तीस परसेंट कितना होता है, तीस हजार। तो बी का अगर मैं देखूं तो तीस हजार रुपए उसने इन्वेस्ट किए, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास बीस परसेंट था, साल हमारे पास तीन है, तो तीस, तीस हजार का साठ परसेंट कितना हो जाएगा, अठारह हजार। और अगर मैं किसकी बात करूं, स्कीम सी की, एक लाख का पंद्रह परसेंट कितना होता है, पंद्रह हजार। कितने पे किया, अठारह परसेंट पे, कितने साल के लिए, दो साल के लिए। तो पहले साल उसको अठारह परसेंट क्या लगा, इंटरेस्ट लगा। एटीन इंटू फिफ्टीन करना है, मतलब एटीन इंटू टेन कितना होता है, वन एटी, और एटीन इंटू फाइव कितना होता है, नाइनटी। तो मतलब उसको इंटरेस्ट कितना बना, सत्ताईस सौ रुपए का। अमाउंट पहले साल के अंत में कितनी आई, इतनी आ गई। फिर उसने अठारह परसेंट इंटरेस्ट उसको फिर लगा, one seventy seven into eighteen, इसको मैं one seventy seven into twenty minus two भी बोल सकती हूँ। तो ट्वेंटी करेंगे तो three five four zero minus three fifty four, interest उसको कितने का लगेगा, थ्री वन सिक्स एट का, सॉरी थ्री वन एट सिक्स का। तो ये उसका इंटरेस्ट आ गया। दोनों का टोटल कर देंगे, Compound Interest उसका कितना बन जाता है, मैं Compound Interest की बात कर रही हूँ, five eight eight six. Compound interest उसका कितना बन गया, फाइव एट एट सिक्स। अब उसने क्या निकालना है, डिफरेंस निकालना है। देखो तो अठारह हजार में से फाइव एट एट सिक्स हमने माइनस किया, four one one two one, ये हमारे पास डिफरेंस आया। अब मैं सेकेंड स्कीम की बात करूंगी। Scheme of, uh, sum of interest of earned, sum करना इसमें डिफरेंस नहीं निकालना। स्कीम ए में और स्कीम सी में दो साल के लिए लगाए। स्कीम ए में पच्चीस परसेंट लगाए, एक लाख का पच्चीस परसेंट कितना होता है, पच्चीस हजार। कितने साल के लिए लगाए, दो साल के लिए, और सिंपल इंटरेस्ट पे मतलब दस परसेंट की रेट से लगाए। स्कीम सी में उसने पंद्रह परसेंट मतलब पंद्रह हजार लगाए, कितने परसेंट की रेट से, बारह परसेंट हो गया ना इसका सिंपल इंटरेस्ट, बारह परसेंट की रेट से दो साल के लिए निकाल सकते हो दोनों का सम। ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी थाउजेंड का टेन परसेंट फाइव थाउजेंड होता है और फिफ्टीन इंटू टू थर्टी होता है, थर्टी इंटू ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six hundred. Total interest हमारे पास कितना आ गया, एट्टी सिक्स हंड्रेड। टोटल इंटरेस्ट हमारे पास कितना आ गया, एट्टी सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पे उसने क्या बोला था कि क्वांटिटी में अपने को क्या बताना है, कंपैरिजन करना है। तो बारह हजार बड़ा है या आठ हजार बड़ा है? बारह हजार बड़ा है, मतलब quantity one is greater than quantity two. This is your answer. अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। Highest interest earned by Lalita, यहाँ से क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर सॉल्व आगे करेंगे, ठीक है। Investing at simple interest for four years, screenshot ले लो हिंदी वाले, for rupees investing rupees ten thousand. Lalita ने इन्वेस्ट uh, कितने किए, दस हजार रुपए इन्वेस्ट किए चार साल के लिए सिंपल इंटरेस्ट पे। Highest interest earned by Lalita बताना है, मतलब किस स्कीम से उसको हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट मिल रहा है। सबसे पहले देखो उसने दस हजार रुपए इन्वेस्ट किए, इसमें उसने पच्चीस परसेंट लगाए, इसमें तीस परसेंट लगाए, फिर पंद्रह परसेंट लगाया, फिर उसने लगाया सोलह परसेंट और फिर उसने लगाया तेरह परसेंट। मुझे दिख रहा है इन्वेस्टमेंट उसकी तो यहाँ पे ज्यादा है, है ना। अब सिंपल इंटरेस्ट का रेट भी देख लेते हैं। ए और बी का देखो, ये दस परसेंट है, ये बीस परसेंट है। फिर मेरे पास यहाँ पे आ रहा है कितना, बारह परसेंट, ये दस से कम है, दस से हल्का सा ज्यादा है। तो इंटरेस्ट इसका कम है और इन्वेस्टमेंट इसकी भी कम है, तो इससे उसको हाईएस्ट इंटरेस्ट डेफिनेटली अर्न नहीं हो सकता, क्योंकि simple interest principal into rate into time है ना, जिसका मल्टीप्लीकेशन ज्यादा होगा उसका इंटरेस्ट ज्यादा होगा ना। अगर मैं इधर से देखूं तो बारह और तेरह बराबर के लग रहे हैं और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट इन दोनों की कम है, इसको भी आप कैंसिल आउट सीधा सीधा कर सकते हो। मामला सिर्फ बचता है ए और बी का। ए और बी में देखो बी की इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा और बी का इंटरेस्ट भी सबसे ज्यादा है। जिसकी इन्वेस्टमेंट सबसे ज्यादा है, जिसका इंटरेस्ट सबसे ज्यादा है, हाईएस्ट रिटर्न उसको वहीं से मिलेगा ना। लॉजिकल बात करूं तो बी का इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, तीन हजार रुपए, दस, दस हजार का तीस परसेंट कितना होता है, तीन हजार होता है, और बीस परसेंट के हिसाब से लगाया चार साल के लिए, तीन हजार का अस्सी परसेंट होता है चौबीस हजार, ये उसका इंटरेस्ट बना। सेकेंड, सेकेंड की बात करूं, अमाउंट रिसीव्ड बाय ललिता, उसने अमाउंट पूछा है, investing in scheme C at compound interest for two years, investing rupees ten thousand. दस हजार रुपए उसने इन्वेस्ट किए स्कीम सी के अंदर, आ, मतलब स्कीम सी के अंदर उसने टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी थी, दस हजार। दस हजार का पंद्रह परसेंट कितना होता है, पंद्रह सौ। साल कितने हैं, दो साल, और हमारे पास इंटरेस्ट कितना है इसका, Compound Interest अठारह परसेंट, राइट, अठारह परसेंट है, लगा लेते हैं। पंद्रह सौ सौ उसने इन्वेस्ट किए, अट्ठारह परसेंट की रेट पहले साल के एंड में लगी, फिफ्टीन इंटू एटीन, एटीन मतलब ट्वेंटी माइनस टू, या फिर मैंने आपको बताया था eighteen into ten eight, one eighty और eighteen into five is ninety, कितना बन गया था टू सेवेंटी, अमाउंट कितनी आ गई वन सेवन सेवन जीरो। फिर अठारह परसेंट लगा, यहाँ पे हमने किया था ना अभी, ये रहा, फिर अठारह परसेंट लगा तो कितना आया था फाइव एट एट सिक्स आया था ना इंटरेस्ट, मतलब अमाउंट कितनी बनी थी, अमाउंट देख लो कितनी बनी थी, इंटरेस्ट हमने वहीं से उठा लिया एट जीरो टू, ये उसकी अमाउंट बन गई। तो उसको अमाउंट मिली कितनी, दो हजार एटी एट रुपीज, और पहले उसको कितनी मिल रही थी चौबीस सौ रुपए, तो दोनों में से बड़ा कौन सा है, चौबीस सौ बड़ा है या टू जीरो एट एट बड़ा है, डेफिनेटली चौबीस सौ बड़ा है, मतलब quantity one is greater than quantity two. This is your last question. I hope आपको सिंपल इंटरेस्ट Compound Interest के Mains level के क्वेश्चंस भी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। Prelims level Mains level हमने दोनों कर लिया है, थोड़ी सी क्लैरिटी मिली होगी, अब आप प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना। तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको यहाँ से करने हैं बैंकिंग PDF Course से, जिसके अंदर डेली के प्रैक्टिस क्वेश्चंस रहते हैं हर एक सेक्शन के, मतलब डेली के हम लोग आपको टारगेट्स देते हैं कि आज के दिन में ये ये क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चंस भी हम लोग ही प्रोवाइड करते हैं। 60 डेज का प्लान है, मतलब दो महीने के अंदर आपका बेस भी एकदम स्ट्रांग है और आपका सिलेबस भी एकदम पूरा है। नाइन थाउजेंड प्लस यहाँ पे क्वेश्चंस रहेंगे Prelims और Mains एग्जामिनेशन के हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में, प्लस सारे टॉपिक हम लोग यहाँ पे कवर कर रहे हैं। और देखो अगर आपके पास Annual Mock Test Package है तो this will be four fifty rupees for you, and अगर आपके पास नहीं है तो फाइव हंड्रेड रुपीज का चार्ज आपको लगेगा इस PDF Course के लिए। Annual Mock Test हमारा फाइव हंड्रेड रुपीज का है, जिसकी वन ईयर की वैलिडिटी है, और यहाँ पे हर तरीके का मॉक टेस्ट आपको मिलेगा, whether it be full length, sectional, mini mock और स्पीड बूस्टर और जनरल अवेयरनेस के सब यहीं पे मिल जाएंगे आपको अगले एक साल तक जो जो भी मॉक टेस्ट आने वाले हैं। Prelims और Mains एग्जामिनेशन दोनों के ही सेंट्रिक रहेंगे मॉक टेस्ट, और वेबसाइट मतलब लैपटॉप पे भी दे सकते हो और मोबाइल पे भी इसको एक्सेस आप कर सकते हो। Bilingual रहेंगे, हिंदी इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं आएगी। All in one mock test series हमारी 60 Days PDF Course के साथ चल रही है, मतलब इन 60 दिनों में आपको 15 मॉक टेस्ट करने हैं। एवरी वेंसडे एंड सैटरडे ये मॉक टेस्ट हम लोग कंडक्ट करते हैं। पीओ के प्री Mains के, क्लर्क के प्री Mains के, हर एक पेपर के प्री Mains के हम लोगों ने ऐसे रखे हैं आपके लिए मॉक टेस्ट, और इसका शेड्यूल आपको प्रोवाइडेड भी है पहले से ही। अगर आपके पास एनुअल पैकेज है तो ये आपको फ्री रहेगा, ऑल इन वन टैब में मिल जाएगा, और अगर नहीं है तो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। टेक्निकल क्वेरी के लिए आप यहाँ पे मेल करेंगे, और अगर कोई पर्सनल क्वेरी है तो आप मुझे यहाँ पे डीएम कर लेंगे। और ये हमारे अदर प्लेटफॉर्म्स हैं, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। टेलीग्राम चैनल पे भी अपडेट्स हम लोग आपको देते रहते हैं तो ये भी ज्वाइन कर लेना। और वेबसाइट पे काफ़ी सारा फ्री कंटेंट अवेलेबल आपको करवाते हैं डेली का, जिसमें डीआईज होती हैं, पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट होती है, आरसीज होती हैं Prelims और Mains की। डेली बेसिस पे कंटेंट अपलोड होता है टॉप नॉच क्वालिटी का। प्लस करंट अफेयर्स इंग्लिश और हिंदी की भी अपडेट होती है, तो यहाँ से डेली की आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then stay tuned, good luck and stay happy.